हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel whiteboard learner में। आज का टॉपिक है द्विनाम पद्धति द्वारा नामकरण के नियम। नामकरण की इस पद्धति के अनुसार वैज्ञानिक नाम दो भागों में लिखे जाते हैं। इनमें से प्रथम भाग वंश तथा दूसरा भाग जाति का होता है। इन्हें लैटिनीकृत रूप में अर्थात लैटिन भाषा में लिखा जाता है, जो विभिन्न भाषाओं से मिलकर उत्पन्न मानी जाती है। वंश का प्रथम शब्द अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षर कैपिटल लेटर्स में तथा जाति का प्रथम अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला के छोटे अक्षर स्मॉल लेटर्स में लिखे जाते हैं। यह वैज्ञानिक नाम तिरछे इटैलिक किए जाते हैं, लेकिन हाथ से लिखने पर इन्हें अलग अलग अधोरेखांकित किया जाता है। स्पीशीज के नाम के बाद संबंधित लेखक या वैज्ञानिक का नाम भी संक्षिप्त में लिखा जाता है, लेकिन उसे अधोरेखांकित नहीं किया जाता है। उदाहरण, आम मैजिफेरा इंडिका लिन। कभी कभी कुछ वैज्ञानिक नामों में जाति का नाम दो या दो से अधिक भागों के संयुक्त होने से बनता है, जिन्हें इनके मध्य हाइफन लगाकर लिखा जाता है। उदाहरण, गुड़हल हिबिकस रोजा साइनेंसिस। अन्य नियम, यदि वंश तथा जाति दोनों के नाम विशिष्ट रूप से समान होते हैं, तो इन्हें टोटोनिम कहा जाता है। जैसे चूहे को रेट्स रेट्स लिखा जाता है। यदि किसी सजीव की जाति एवं उपजाति के नाम विशिष्ट रूप से समान हो, तो ऐसे नाम ऑटोनिम कहे जाते हैं। उदाहरण, कौवे को कोर्वस स्प्लेंडेंस स्प्लेंडेंस कहा जाता है। यदि दो या अधिक पौधों को एक ही नाम दिया जाता है, तो उसे सिनोनिम कहा जाता है। जैसे बादाम एवं आलू बुखारा को प्रूनस डुल्से लिखा जाता है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल ऑन करें ताकि आप इसी तरह के और वीडियोस भी देख पाए।